दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आपके पास ओप्पो का फ़ोन है और आप अपने ओप्पो के फ़ोन में किसी भी एप्लीकेशन को छुपाना चाहते हैं, उसे आप हाइड करना चाहते हैं अपने फ़ोन Dialler में, तो कैसे आप उसे हाइड करेंगे। जैसे आपने बहुत सारे वीडियो आपने देखा होगा कि आपको बता देते हैं कि ओप्पो के फ़ोन में अपने Dialler में अपना एप्लीकेशन कैसे हाइड करते हैं। अगर आपको वहां पर समझ में नहीं आया है तो इस वीडियो के अंदर हम आपको स्टेप बाय स्टेप डिटेल्स में बताएंगे कि आखिरकार ओप्पो के फ़ोन में आखिरकार Dialler के अंदर अपने एप्लीकेशन कैसे छुपाते हैं। जैसे आप अपना Dialler ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको अपना कोड डालना होगा, जो भी आप कोड बनाएंगे और उसके बाद स्टार डालेंगे तो आपके स्टार डालने के बाद यानी कि हैच डालने के बाद आपके सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे। तो हम यहाँ से बैक आते हैं, कैसे आखिरकार इनेबल की जाती है ये सेटिंग अपने Dialler में किसी भी एप्लीकेशन को छुपा सकते हैं। इसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर सेटिंग को ओपन करना होगा। आपके पास कोई भी ओप्पो का फ़ोन हो आप आसानी से कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाता है फिंगरप्रिंट, फेस और पासकोड। आप इस सेटिंग पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक सेटिंग मिल जाता है प्राइवेसी पासवर्ड के नाम से, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर मिल जाता है टर्न ऑन प्राइवेसी पासवर्ड, तो आपको इसे इनेबल करना होगा और यहाँ पर आपको अपना एक पासवर्ड सेट कर देना है। तो हम यहाँ से अपना एक पासवर्ड सेट करेंगे, उसके बाद यूज करेंगे, उसके बाद आपको वही पासवर्ड यहाँ पर वेरीफाई कर देना है। उसके बाद आपके सामने ये पेज आता है, यहाँ पर आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन आपको सेट करना होता है। सिक्योरिटी क्वेश्चन आपको इसलिए सेट करना होता है, अगर अपना ये पासवर्ड जो आपने डाला है अगर आप भूल जाते हैं तो इसी क्वेश्चन का आपको आंसर देना होगा। जैसे हम यहाँ पर अपना नेम डाल देते हैं तो अगर हम पासवर्ड भूल जाएंगे तो हमारे सामने एक ये प्रश्न आ जाएगा और इसका जो आंसर हमने यहाँ पर अपना नेम दिया है यही हमको बता देना है, तो हमारा पासवर्ड बदल भी जाएगा। तो उसके बाद यहाँ से हम नेक्स्ट कर देते हैं, या आपको डूपर मिल जाएगा डन, आप इस पर क्लिक करेंगे, आपका टर्न ऑन प्राइवेसी पासवर्ड हो चुका है। अब यहाँ पर आपको करना क्या है कि अपने यहाँ पर मिल जाता है ऐप लॉक, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपके सारे एप्लीकेशन आ जाते हैं। यहाँ पर मिल जाएगा इनेबल इनक्रिप्शन, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके सारे एप्लीकेशन शो हो जाते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब मान लीजिए आप अपने गैलरी को छुपाना चाहते हैं, उसे आप हाइड करना चाहते हैं, तो हमारे पास ये हमारा गैलरी है, हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आप इसे इनेबल कर देंगे। यहाँ से मिल जाता है हाइड होम स्क्रीन आइकन, आप इसे भी यहाँ से इनेबल करेंगे तो आपके होम स्क्रीन से ये एप्लीकेशन हाइड हो जाएगा। अब यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर देखेंगे कि आपके फोटोज एप्लीकेशन में लॉक भी लगा है और ये एप्लीकेशन आपका हाइड भी है। इसी प्रकार और भी अगर छुपाना चाहते हैं जैसे प्ले स्टोर, तो हम इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से इसे इनेबल करेंगे, यहाँ से आप इसे इनेबल करेंगे और उसके बाद बैक आ जाएंगे। अब बात करेंगे अपना कोड कैसे बनाएंगे, जो कोड आप डालकर अपने Dialler से एप्लीकेशन को देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पर मिल जाता है एक सेटिंग का आइकन, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर मिल जाता है चेंज एक्सेस नंबर, आप इस पर क्लिक करेंगे।
इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर बताया जाता है कि एग्जाम्पल के तौर पर आप इस तरीके से कोड बनाएंगे। सबसे पहले आपको हैच लगाना है, उसके बाद जो भी अंक डालना चाहते हैं वो आप अंक डालेंगे, बाद में आपको फिर से हैच डाल देना है। तो जैसे हम आपको दिखाने के लिए हम यहाँ पर डालेंगे यानी कि हैच, उसके बाद डाल देते हैं फोर थ्री टू वन, यहाँ पर मैंने डाल दिया है। उसके बाद फिर से हम हैच डालेंगे और उसके बाद नीचे देखेंगे आपका सेट हो जाएगा, या आप फिर से यहाँ पर डाल देंगे हैच फोर थ्री टू वन, उसके बाद हैच और यहाँ पर मिल जाएगा डन। आप इस पर डन पर क्लिक करेंगे, आपका यही कोड सेट हो चुका है, ओके कर देंगे। अब आपको यहाँ से बैक आना है। तो अब आप यहाँ पर देखेंगे कि आपका प्ले स्टोर और आपका गैलरी कहीं पर भी शो नहीं हो रहा होगा, क्योंकि आपका ये एप्लीकेशन छुप चुका है आपके Dialler में। अब अपना यहाँ पर Dialler ओपन करना है। अब यहाँ पर आपको डालना है जो आपने वहाँ पर कोड बनाया है। तो हम यहाँ पर इसे अभी कट करते हैं। वहाँ पर मैंने बनाया है फोर, उसके बाद थ्री, उसके बाद टू और उसके बाद वन, और बाद में फिर आपको यहाँ पर स्टार यानी कि हैच, तो मैं यहाँ पर हैच लगा देता हूँ। अब यहाँ पर देखेंगे कि हमारे सामने आ चुके हैं हिडन ऐप्स और यहाँ पर आपका गैलरी और आपका प्ले स्टोर, और यहाँ से आप इसे ओपन कर सकते हैं जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। तो कुछ इस तरीके से आप ओप्पो के फ़ोन में Dialler में एप्लीकेशन को छुपा सकते हैं बड़ी ही आसानी से, जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर डिटेल्स में बताया है। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन भी ऑन कर लेना। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।